हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम अस्वानिकुमार गुकता है मेरे इस चैनल में आप सभी का सौगत है आज मैं आपके सामने एक ऐसा वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि गो लेंग्विच में आप यूजर से इंपुट कैसे लेते हैं और इसको एड कैसे कर करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम अपने विजूल स्टूडियो को डेडिटर को ओपन कर लेते हैं और मैंने एक फाइल बना लिए है और यहां पर सबसे पहले आपको पता है कि सबसे पहले हमनों लिखते हैं पैकेज पीए सी के एजी पैकेज और पैके उसके बाद हम लोग एक मेन फंक्शन डिफाइन करते हैं और इस मेन फंक्शन की बॉड़ी डिफाइन कर ये बॉड़ी के अंदर सबसे पहले मा लेजिए मुझे दो नमबर इंपूट करवाने हैं तो मुझे दो वैरेबल डिकला करना होगा वो डिकला करने से पहले मैं एक मैसेज देता हूं यूजर को कि फ़र्स्ट नमबर इंटर करने के लिए फंटी डॉट प्रेंट एलन और मैंस में लिख देता हूं इंटर फ़र्स्ट नमबर अब जब यूजर इंपूट करने जाएगा तो चार सबस्ट को एक वेरेबल चाहि करता हूं वेर ए और इंट मतलब एक वेरेबल होगा इसका नाम यह होगा और यह इंटर्स इंटीजर टाइब वैलो खोल्ड करेगा तो इंपूट रिसीव करने के लिए मुझे लिखना होगा एफम्टी एफम्टी डॉर्ट कैन एलन जैसे मैं पास प्रिंट एलन होता है व क्या सी एन इसकैन एलन और जो भी वैलू इंपूट करवानी होगी वह मुझे यह के लिए करानी है तो मैं लिख दूगा एम परसंटी कुछ सी से मिलता जोलता से इंटेक्स अगर आप ध्यान दे तो कुछ ऐसा ही है और मैं फिर दोनों नंबर को क्या कर लेता हूं दूसरे और मैं यहां वैरेबल चेंज कर देता हूं बी और एफम टी में मैं लिख दूगा है अड्रस ऑफ बी अब मुझे दोनों नंबर को जोड़ना है तो मैं चाहूं तो एक और वैरेबल डिक लेकर देता हूं वैर रिजर्ट इस एक्वल तो थी प्लस बी अप वैर रिजल्ट इस एक्वल तो तो इसको भी आसी करिए वैर रिजर्ट और एंट्रिक लिजी और सेंपल तरी किसे देखिए आप प्रम को और आप्लिकी अधिर्ट इस यू एल्टी रिजल्ट इस एकल टो ए ब्लस बी और अधिर्ट अधिर्ट यह आई यह यह जल्ट वन कर देजाए इसको तो प्रूट पूर्ट पूर्ट देना की कोसिश करता हूं तो आपूट के लिए मैं लिग देता हूं आप एमटी डॉर्ट प्रिंट अलन और मैं लिए ता हूं सम इस एकल टू कॉमा और रिजल्ट वन अब मैं इसको सेब करेता हूं कंट्रोल अस करता हूं यह सेब हो गया रन करवाने के लिए मैं यह टर्मिनल पर आता हूं और मुझे लिखना होगा गो लैंग और और हमारे जो फाइल का नाम है यूज यूजर इंपर्ट डॉट गो और इंटर कर दीजे आप कि अंटर करती ही अभी मेरे पास एक मैसेज आएगा और उसके बाद मैं पहला नम्दर नम्बर इंटरब करूंगा और और यह जवाब मिल जाएगा तो यह मेरा प्रोग्राम करा देखिए मुझे मैसेज आ गया तो मैं पहला नमबर 3 देता हूं इंटर करता हूं सेकंड नमबर 4 देता हूं और देखे अर्क्ट मुझे 7 मिल गया तो इस तरीके से हम गो लैंग में इंपुट रिसीव कर दे हैं यूजर के द्वारा थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो आप इसको अपने दोस्तों के साथ सेयर करिए और इस सीरीज के पिछले वीडियो को भी आप देखिए थ थाइंक्स